देश के के राजों में बारश का कहर जारी है उत्राखन उत्रप्रदेश माचल प्रदेश में बारश के वजह से नदियाउफान पर है पहाडी राजों में बूस्खलन के वजह से के रास्ते बंध हो गए हैं गंगाई अमुना समेट के नद्याउफान पर है कई स्थानों पर बाड़ से हालात नजिर आ रहे हैं। उत्राखन के अने किसानों पर लगातार हो रही बारश की वजह से हुए बोस्खलन की वजह से बद्रिनात रास्ट्रे राजमार्ग सहीद के सड़को पर यातायात अवरुद हुआ। 96 गाओं के 38,378 लोग बाड़ से प्रभावित हुए हैं। मताबिक हिमाचल प्रदेश में 24 जून को मौनसून की दस्तक के बाद से बारश जुड़ी घटनाओं और सड़काचों में 122 लोगों की मौत हो चुकी हैं। बारश की कारण राजे में 720 सड़के बंध हैं। दक्षड पूर्वी राजस्थान, मद्रप्रदेश, विदर्ब, तिलांगना के कुछ हिसो, चत्यसगड, ओडिशा, कॉंकर और गुवा, तटिय करनाटक, हिमाचल प्रदेश, उत्राखन और अंडुमान और निकोबार द्वीप, समू में हलकी से मधिम बारश के साथ निकोशिमि मद्र, उत्रप्रदेश, दिल्ली के कुछ हिसो, हर्याना, उत्री पंजब, दक्षडी गुजरात, बिहार, पश्रिव बंगाल, जहार खंड, उत्री तट्यांद्रप्रदेश, दक्षडी तिलांगना, मराठा, वाडा, मध्व महारास्च्रों और केरल में हलकी से मध्यम बारिश होने की संभावना है उत्तरी और पुर्वोतर राजस्तान पूरवी उतर प्रुदेश बिहार तमिलनाडू और लक्षिद्वीप में हलकी बारिश हो सकती है हुई तम जो झाली हो झाली है के बार व刜ते की सस्गय को झाते हुईआ उत्तर राजस्तान